जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। Kerala Story को लेकर जो भी कुछ अभी तक विवाद चल रहा था, उस विवाद का जवाब मुझे ऐसा लगता है कि इस मूवी ने अपने कलेक्शन से दे दिया है। कलेक्शन भी थोड़ा बहुत नहीं, अच्छा खासा चल रहा है और इतना अच्छा चल रहा है कि इसने आमिर खान, अक्षय कुमार जैसे सरीखों की फिल्मों को भी पीछे छोड़ दिया है। चाहे हम लाल सिंह चड्ढा की बात कर लें, सेल्फी की बात कर लें, शहजादा की बात कर लें, एक पॉइंट तक तो ऐसा लग रहा है कि शायद ये भोला को भी अब पीछे छोड़ देगी। ऐसे में अगर हम बात करें इस मूवी के बारे में तो देखिए, बॉलीवुड इंडस्ट्री में फिल्में कमाई की रेस में बने रहने के लिए अपनी हर मुमकिन कोशिश करती हैं। मेकर्स भी लगातार दर्शकों की पसंद को समझने की कोशिश में लगे रहते हैं। हालांकि ज़्यादातर फिल्मों का हाल सिनेमाघरों में बेहाल होता जाता है, फिर चाहे वो फिल्म सुपरस्टार आमिर खान की लाल सिंह चड्ढा हो या फिर अक्षय कुमार की सेल्फी या फिर आज की तारीख के सुपरस्टार कहे जाने वाले कार्तिक आर्यन की शहजादा। लेकिन जो लोगों को एक बात अब समझ में आने लगी है वो ये है कि फिल्म को लेकर जितना विवाद होगा, फिल्म उतनी बड़ी हिट साबित होगी। इसका जीता जागता सबूत है बॉलीवुड के बादशाह शाहरुख खान की फिल्म पठान। पठान को लेकर जितना विवाद देखने को मिला था उसे देखते हुए लोग डर गए थे कि और सोचने लगे थे कि क्या ये फिल्म BOX OFFICE पर रिलीज हो भी पाएगी। लेकिन नतीजे सभी के सामने हैं। पठान हिंदी सिनेमा की सबसे ज़्यादा कारोबार करने वाली फिल्म बन गई। वहीं इसी राह पर The Kerala Story भी चल रही। ये फिल्म भी अपनी रिलीज से पहले लगातार लोगों के निशाने पर थी, लेकिन अब आलम यह है कि The Kerala Story की रिलीज को आठ दिन हो चुके हैं और फिल्म अच्छा खासा कारोबार करती नजर आ रही। इतना ही नहीं, एक हफ्ते की कमाई के मामले में इस फिल्म ने आमिर खान की लाल सिंह चड्ढा और अक्षय कुमार की सेल्फी को भी पीछे छोड़ दिया है। आमिर खान की फिल्म लाल सिंह चड्ढा ने सातवें दिन महज दो करोड़ रुपए कारोबार किया था, जिसके बाद इस फिल्म की कुल एक हफ्ते की कमाई पचास करोड़ रुपए पहुंची थी। वहीं अगर बात करें अक्षय कुमार की फिल्म सेल्फी की, तो सातवें दिन इस फिल्म ने पंचानवे लाख रुपए की कमाई करी थी मात्र, जिसके हिसाब से अकी की फिल्म ने एक हफ्ते में चौदह दशमलव सड़सठ करोड़ रुपए कमाए थे। अब बात की जाए The Kerala Story की, तो इस फिल्म ने एक हफ्ते के अंदर इक्यासी करोड़ से ज़्यादा का बिजनेस कर लिया है सिर्फ भारत में। इन आंकड़ों को देखते हुए लोगों का मानना है कि इस फिल्म को इसके विवाद में घिरने का काफ़ी ज़्यादा फायदा मिला है। लेकिन ये बात अब समझने वाली है कि भैया अब बात सिर्फ देश की नहीं रह गई है। दरअसल Kerala Story अब विदेशों में भी रिलीज हो गई है। The Kerala Story की कहानी अब विदेशों में भी देखी जा रही है और विदेशी दर्शक न केवल इस फिल्म को देख रहे हैं बल्कि इसे पसंद भी कर रहे हैं। The Kerala Story को लेकर विवादों के बीच इस फिल्म ने सलमान खान और आमिर खान की फिल्मों को भी कमाई के मामले में पीछे छोड़ दिया है। दरअसल ये फिल्म अदा शर्मा की लाइफ की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई है। जिन लोगों ने भी इस फिल्म को देखा है उनका कहना है कि लोगों तक सच पहुंचना चाहिए और सबको ये फिल्म देखनी चाहिए। एक तरफ जहां फिल्म को मिल रहे रिस्पॉन्स को देख मेकर्स और सितारों की खुशी सातवें आसमान पर है, तो वहीं अब उनके लिए एक और अच्छी खबर ये सामने आई है कि इस फिल्म को इंडिया के बाहर बारह मई को सैंतीस और देशों में रिलीज़ किया गया है। विदेश में भी The Kerala Story ने अपना जलवा बिखेरना शुरू कर दिया है। फिल्म क्रिटिक तरण आदर्श के एक ट्वीट के अनुसार ऑस्ट्रेलिया में The Kerala Story की शानदार शुरुआत दिखी। इस फिल्म को ऑस्ट्रेलिया में दर्शकों का काफ़ी प्यार भी मिल रहा है। अदा शर्मा की फिल्म ने ऑस्ट्रेलिया में शुरुआत में चवालीस दशमलव सात छः लाख रुपए का शानदार कारोबार किया है।
ये विदेशी आंकड़े तैंतीस लोकेशन के हिसाब से हैं। इसे एक अच्छी शुरुआत भी बताया जा रहा है। दरअसल फिल्म की कहानी का इम्पैक्ट विदेश में भी दिखने लगा है। आपको बता दूं कि Kerala Story पर जारी विवाद अभी तक थमने का नाम नहीं ले रहा है। इस फिल्म को भले ही पॉजिटिव रिस्पांस मिल रहा हो, लेकिन इसके खिलाफ आवाज़ उठाने वाले लोगों की भी कोई कमी नहीं है। फिल्म में हिंदू लड़कियों को इस्लामिक धर्म अपनाते हुए उन्हें गुमराह करते हुए दिखाया गया है, जिस पर केरल के लोगों का कहना है कि ये फिल्म उनके राज्य की छवि को खराब करने की कोशिश मात्र है और कुछ भी नहीं। वहीं मेकर्स का कहना है कि उन्होंने पूरी रिसर्च के बाद ही इस फिल्म को बनाया है। अब देखिए कौन सही है या कौन गलत है, ये तो फैसला लोगों के हाथ में है। अगर लोगों को मूवी अच्छी लग रही है, लोगों को लग रहा है कि नहीं ये घटनाएं हमने हमारे आसपास होते हुए देखी हैं, तो फिर मुझे नहीं लगता कि किसी के रोकने से पब्लिक रुकने वाली है। आप लोगों का इस बारे में क्या कहना है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।